जो मेन ऑब्जेक्टिव है कि right way of attempting mock test. तो किन किन चीजों का ध्यान रखना है। सबसे पहला तो प्रैक्टिस आप करते हैं वो that is a basic thing. देखिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है time management कैसे करना है वहां पे। You just doesn't need to just practice question, you need to practice time management while attempting mock test. Okay, तो mock test करते टाइम सिर्फ क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं करने हैं हमको, हमको ये भी अटेम्प्ट प्रैक्टिस करनी है कि कितना टाइम लग रहा है हमको वो क्वेश्चन सॉल्व करने में, and how much time you are left in तो या फिर ऐसा तो नहीं हो रहा कि आखिरी में टाइम बच नहीं रहा और आप तुक्का मार रहे हैं, ठीक है। सो वो time management जो है, अब time management में का मैं थोड़ा सा आपको पर्सपेक्टिव बताता हूं कि एग्जाम में अगर आप टाइम किस तरीके से मैनेज कर रहे हैं, let's assume कि you have 180 minutes, okay, 180 minute होते हैं आपके पास, and you have to attempt how many questions, 150 questions, okay, and you have 180 minutes, ठीक है, 180 मिनट्स है, 150 क्वेश्चंस है, ओके। अब अगर आप इसको सही लगाएं तो पर क्वेश्चन पर 1 मिनट, ओके, अगर आप बेसिक ये रूल से भी चले, पर क्वेश्चन 1 मिनट, 150 क्वेश्चन कैसे हुए, 150 question paper 1 plus paper 2, okay, paper 1 plus paper 2 मिला के एक डेढ़ सौ क्वेश्चन हो गया। और अब, अब इसका सीधा टारगेट लगाइए कि 150 क्वेश्चन आपके 150 मिनट में करने की प्रैक्टिस करनी है, okay. So while attempting mock test you need to make sure कि you are finishing them the first reading. अब वो कैसे प्रैक्टिस, कि पहली बार जो आप पढ़ रहे हैं, पहली बार में जितने क्वेश्चन बनते जा रहे हैं, okay, easily without getting any kind of what क्या एंटेंगल और कहां फंस, बिना फंसे, ठीक है। तो आप क्वेश्चन देखते जा रहे हैं, हाँ आंसर आ रहा है, ठीक है, क्लिक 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 कर, one minute sorry one minute पर क्वेश्चन मैक्स टू मैक्स। अगर आप बहुत ज्यादा कहीं लग रहा है तो एक मिनट के आगे एक क्वेश्चन पे नहीं रुकेंगे, आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से 150 मिनट में आप पूरा पेपर एक बार गो थ्रू कर लेंगे और उसमें से जितने क्वेश्चन आपसे बन गए you will attempt it, and that's the main strategy of mock test, okay. तो वहां से आप प्रैक्टिस करेंगे, then you have left with 30 extra minute. अब now you have 30 extra minute, 30 minute बच गए। नाउ अब ये 30 मिनट में क्या करना है, now you have to revisit the doubtful question, okay. So जब ये 150 क्वेश्चन करेंगे, जहां भी जिस भी क्वेश्चन में अटके, पेपर 1 हो पेपर 2 है, उसको जस्ट रिव्यू के लिए डाल दीजिए, okay. There is option for review also, okay. अगर आप पेपर अटेम्प्ट करते हैं तो वहां पे एक साइड में रिव्यू का ऑप्शन आता है, तो उस क्वेश्चन को रिव्यू मार्क कर देंगे। जहां पे भी डाउट लगेगा कि यार शायद तक यहां मैं श्योर नहीं हूं, ठीक है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है, बट अगर आप बस सिर्फ तुक्का मार के रहेंगे उस क्वेश्चन में तो आपका लॉस है, तो इसलिए उसको रिव्यू के लिए छोड़िए कि ठीक है आखिरी के 30 मिनट में मैं उसको रिव्यू करूंगा and that will increase your marks, okay. अगर वो 30 मिनट में अगर आपने 20-25 क्वेश्चन भी अच्छे से रिव्यू कर दिए तो हो सकता है 5-10 मार्क्स और ऊपर 5-10 क्वेश्चन सही और आप JRF की सीढ़ी चढ़ जाएंगे, okay. So this is what you have to practice, okay, कि सही टाइम से। कई बार बच्चे क्या सिर्फ mock test अटेम्प्ट करते हैं, हो गया ठीक है, बट एग्जाम में जाके क्या होता है, वहां टाइम मैनेज नहीं हो पाता और सब खराब हो जाता है। लास्ट में जाके दस, दस आखिरी में मेरे पास कई बार कि सर वो पेपर 1 में ज्यादा टाइम लग गया था और पेपर 2 में फिर हम नहीं कर पाए तो फिर हमारा सब खराब हो गया। सो ये नहीं, पहले से, okay. So while attempting mock test you have to Start attempting this in a exam oriented manner. आपको ये सोच के करना है कि हाँ मेरे पास इतना ही टाइम है एंड अकॉर्डिंगली मैं अटेम्प्ट करेंगे, ठीक है। तो time management का पूरा पूरा ध्यान रखना पड़ेगा आपको। सेकंड, आप जब mock test अटेम्प्ट करते हैं so you have to be using an evaluative approach. Okay, evaluative approach is that कि mock test अटेम्प्ट करते time you also need to keep evaluating कि you are improving on the mistakes that you have done in the previous mock test. Okay, पिछले mock test में जो गलतियां की थी क्या वो फिर से दोहरा रहे हैं, क्या सिली मिस्टेक्स फिर से कर रहे हैं, क्या इनकरेक्ट, नॉट, ये सारे वर्ड मिस, मिस कर रहे हैं आप फिर से, बिकॉज इसमें कम से कम पांच छह क्वेश्चन हर, हर स्टूडेंट गवाता है, ठीक है। नॉट नहीं पढ़ा, इनकरेक्ट नहीं पढ़ा, क्वेश्चन नहीं समझा ध्यान से, जल्दीबाजी में क्वेश्चन पढ़ा, आखिरी वाली लाइन नहीं पढ़ी। ओके, यूजुअली क्या करते हैं आप ऊपर से पढ़ना स्टार्ट करते हैं, चार लाइन पढ़ी उसके लगा हाँ ये इसका आंसर होगा, नीचे वाला पढ़े नहीं और वहां कुछ और लिखा था, इनकरेक्ट का इनकरेक्ट लिखा था, कुछ लिखा था और खेल खराब। सो उस चीजों पे, ठीक है, कि जो सिली मिस्टेक्स आप करते हैं तो while attempting mock test, after every mock test you have to rethink कि क्या मैंने पिछली बार जो mock test में गलती की थी उसको इंप्रूव किया कि नहीं किया। अगर किया तो well and good, you are going on right path, otherwise you are just wasting time. आपने कहने के लिए भाई 15-20 mock test अटेम्प्ट कर लिए, but you haven't improved yourself. Okay, so the main objective of mock test is to understand what is your knowledge depth. Okay, आप नॉलेज कितना आपके पास में है, आपके weak areas क्या है, so that you can work and improve consistently. Okay, सुधारना है, ठीक है। सो mock test सिर्फ अटेम्प्ट नहीं करना है, सुधरने के लिए। ओके, सो मिस्टेक्स को समझिए, एक्सेप्ट कीजिए, be that that will bring a change and that will lead you to the path of success. Okay, so इन चीजों का थोड़ा ध्यान रखिएगा, इवेल्युएट कीजिए और जो कमियां निकल रही हैं उनको उनका भी ध्यान रखिए, कमियों को थोड़ा सा रिवाइज कीजिए, जो क्वेश्चन जिन यूनिट में आपकी कम स्कोर आ रहा है उसको रिवाइज करते जाइए, फिर अगला mock test लगाइए। Okay, so that would be the right way of mock test. तो time management का बहुत बड़ा खेल है जिसको ध्यान रखिए। ये जो फॉर्मूला है ना, जिसको हम बोलते हैं टू रीडिंग प्रिंसिपल, कि पेपर एक बार में नहीं, टू रीडिंग में चलेगा, ठीक है। फर्स्ट रीडिंग, पहली रीडिंग आपकी कितने मिनट में चलेगी, पहली रीडिंग आएगी आपकी डेढ़ सौ मिनट, मतलब पेपर आपका जो like paper one plus paper two मिला के, उसके बाद सेकंड रीडिंग जो है, और ये मैक्स बता रहा हूं डेढ़ सौ मिनट, इससे ज्यादा लगता नहीं है। अगर आप सही से प्रैक्टिस करें ना, डेढ़ सौ मिनट बहुत होता है डेढ़ सौ क्वेश्चन को देखने के लिए। उसके बाद हाँ, इवन कई बच्चे तो 120 130 मिनट में भी कर लेते हैं, फिर सेकंड रीडिंग में आपको और जितना मतलब जितनी जल्दी ये हो जाएगा सेकंड रीडिंग में, फिर आप और तसल्ली से ध्यान को केंद्रित करके उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करेंगे, ठीक है। चलिए, तो बस ये था मेरा एक सजेशन।